और देखिए, जैसा कि हम लगातार दिखा रहे हैं आपको कि किस तरीके से कोरोना महामारी के दौर में जगह-जगह डिजिटल क्लासेस शुरू हो गई हैं। कई स्कूलों ने अपनी क्लासेस शुरू कर दी हैं, टीचर्स जो हैं, फैकल्टीज़ जो हैं, वो घर से ऑनलाइन क्लासेस स्टूडेंट्स को दे रही हैं। तो इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं दिल्ली वर्ल्ड पब्लिक स्कूल की टीचर अंशु गुप्ता जी। मैडम, बहुत बहुत स्वागत है आपका mttv india पर।
हाँ जी, थैंक यू सो मच.
आ, सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा कि ये कोरोना महामारी का जो दौर है, इस दौर में किस तरीके से आप स्टूडेंट्स को इस वक्त पढ़ा रही हैं, कौन सी क्लासेस आपने इस वक्त शुरू की है?
देखिए, हमारे स्कूल ने क्लास वन से लेके क्लास नाइन तक सारी क्लासेस की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं और ये इतना सडनली हुआ था कोरोना वायरस की वजह से, सभी कुछ लॉकडाउन, कर्फ्यूज़ वगैरह जो भी चल रहा है पूरे वर्ल्ड में, तो अ, हमने ये लाइव क्लासेस स्टार्ट करी हैं जिसमें लाइव हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं कंप्यूटर या मोबाइल के थ्रू, और हमारे बच्चे हमारे साथ सारे लाइव जुड़े रहते हैं, तो वो एक क्लास की तरह ही होता है।
जी। जी।
बस फ़र्क ये है कि वो बच्चे मेरे सामने ना बैठ के कंप्यूटर पे मुझे देख सकते हैं।
हम्म। जी जी। तो इसमें आप आ, किस टेक्नोलॉजी का उपयोग ले रहे हैं? जूम ऐप का ले रहे हैं, गूगल से कर रहे हैं, आप कौन सी टेक्नोलॉजी के जरिए क्लासेस दे रही हैं?
जी, एक प्लेटफॉर्म है नेक्स्ट नेक्स्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, हम उसको यूज़ कर रहे हैं और उसमें हम बच्चों के साथ काफ़ी कुछ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं।
हाँ।
हम उनको वीडियोस दिखा सकते हैं, हम उनको टेक्स्ट बुक भी दिखा सकते हैं, उसमें हम उनके साथ इंटरेक्शन कर सकते हैं।
हम्म।
तो नेक्स्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म से हम यूज़ कर रहे हैं।
हम्म। आ, इस दौरान जो आपके तमाम फैकल्टीज़ हैं वो घर से ही क्लासेस दे रही हैं या उनको स्कूल में जाना पड़ रहा है?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं, हम अपने घर से बाहर भी स्टेप आउट नहीं कर रहे हैं। हर कोई अपने घर पर है, अपने स्टे होम से स्टे सेफ को फॉलो करते हुए हम अपने घर के अंदर से ही क्लासेस ले रहे हैं।
हम्म। अंदर से ही, घर से ही क्लासेस चल रही हैं, सबको, तमाम लोगों को आदेश हैं, सब लोग पालना कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग की, लॉकडाउन का सब लोग पालना कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल जी, बिल्कुल।
एक बात और मैं जानना चाहूँगा कि इससे पहले डिजिटल क्लासेस कहीं भी शुरू नहीं हुई थी, लेकिन कोरोना महामारी का दौर आया तो सबको आदेश भी आए और उसके बाद स्कूलों ने डिजिटल क्लासेस शुरू कर दी।
एब्सोल्युटली। जी।
क्या इस दौरान जो बच्चे हैं और जो पेरेंट्स हैं वो डिजिटल क्लासेस के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं?
अ, देखिए, लर्निंग फेज़ हम सबके लिए, लेकिन हमारे बच्चे, हमारे स्कूल के बच्चों के पेरेंट्स, सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं क्योंकि एज इट इज़ टाइम तो वेस्ट हो ही रहा था बच्चों का घर पे, तो हम इस टाइम को पूरी तरह से यूटिलाइज़ कर रहे हैं और डिजिटल प्लेटफॉर्म पे सीखने का उनका भी नया एक्सपीरियंस है, हमारा भी सिखाने का नया एक्सपीरियंस है, बट देन हम सभी लोग इसको बहुत इन्जॉय करके और पूरी तरह से इसको यूज़ कर रहे हैं।
हम्म।
अ, वक्त का बिल्कुल अच्छी तरह से यूज़ कर रहे हैं हम।
चलिए, हाँ, आ, समय का सदुपयोग इस वक्त चल रहा है। मैं एक बात और जानना चाहूँगा कि आ, जैसे कि मान लीजिए किसी बच्चा, कोई बच्चा अगर, कोई स्टूडेंट अगर इस वक्त ऑनलाइन क्लास में नहीं आ सकता है तो उसके लिए क्या व्यवस्था स्कूल की ओर से की गई है?
हाँ जी, बिल्कुल। जी। अ, देखिए, हमारे पास जो भी क्लासेस चल रही हैं उसके रिकॉर्डेड वीडियोस भी हैं, वर्कशीट्स हैं, हमने हर चीज़ को डॉक्यूमेंट करके रखा हुआ है, वर्कशीट्स, उसके सॉल्यूशंस और जो हम लाइव लेक्चर्स दे रहे हैं उसकी भी रिकॉर्डिंग हमारे पास बिल्कुल रखी हुई है।
तो इन केस जैसे कोई बच्चा हमें उस टाइम पर ऑनलाइन नहीं ज्वाइन कर पाता है तो वो वापस से उस ऐप पर जाकर, उस प्लेटफॉर्म पर जाकर पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग देख सकता है।
हाँ।
और जो बच्चे क्लासेस ले भी रहे हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है। जैसे क्लास में जब क्लास होती है तो एक बार हो गई, उसके बाद वो डाउट्स पूछते हैं, पर यहाँ पर वो पूरी क्लास को दोबारा से देख सकते हैं अपने टाइम पर, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से।
हाँ। तो इसके लिए आप लोगों ने कोई शेड्यूल अपना डिसाइड किया है या स्कूल का जो टाइम पीरियड था वही टाइम ड्यूरेशन अभी इस वक्त चल रहा है? टाइम ड्यूरेशन क्या चल रहा है?
नहीं, नहीं, हमने जी, हमने शेड्यूल डिसाइड करा है। हर क्लास के लिए हमने अलग-अलग स्लॉट्स रखे हैं। जैसे हमारी ग्रेड्स जो वन एंड टू है उनका दो घंटे का स्लॉट है, थ्री फोर फाइव का दो घंटे का स्लॉट है, और जो सिक्स से ऊपर की क्लासेस है उनकी अभी दोपहर में क्लासेस हैं थ्री टू सिक्स।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो लैपटॉप लेकर ही मैं बैठी हूँ, मेरी क्लास अभी चल ही रही है। तो अ, हम बच्चों को बहुत कंफर्टेबल करके और अलग अलग स्लॉट्स में पढ़ा रहे हैं।
हाँ, हाँ। अच्छा, कई जगह से हमारे पास ऐसी खबरें भी आई थी, अजमेर की भी बहुत सारी स्कूल्स हैं जिन्होंने जो किताब है, क्योंकि अभी पब्लिशर्स खुले नहीं हैं, बुक्स की दुकानें जो हैं वो खुली भी नहीं हैं, तो क्या किताबें जो हैं वो आ, कोई पीपीटी या पीडीएफ मोड में दी जा रही है बच्चों को?
एब्सोल्युटली। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल, एनसीईआरटी की किताबें पीडीएफ मोड में हैं सारी की सारी। इनफैक्ट सारी किताबें ही ऑनलाइन आजकल मिल जाती है और एनसीईआरटी की स्पेशली तो पूरे पीडीएफ फाइल मिल जाती है।
तो एज अ फैकल्टी आपका अनुभव क्या है इस दौरान डिजिटल क्लास का, और जब आप सामने ही बच्चों को पढ़ाते थे, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है आपको इस वक्त?
अ, देखिए डिफ़रेंस सिर्फ़ एक ये है कि जब हम बच्चों को एक्चुअल में लाइव पढ़ाते हैं तो हम उनके अ, अ, उनकी बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, उनके साथ इंटरेक्शन बहुत अच्छा वाला कर सकते हैं। यहाँ पर भी दो वही है, हम बहुत बच्चों से बातें करते हैं क्योंकि हमारा स्कूल जो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है उसमें बच्चे हमसे बात भी कर सकते हैं, वो हमसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं बीच में।
हम्म, हम्म।
पर एक वो जो बच्चों के साथ जो एक एनर्जी लेवल होती है एक लाइव क्लास के अंदर, उसकी तो बात ही कुछ और होती है।
हम्म। हाँ, तो उसकी कमी आपको यहाँ पर झलक रही है, वो महसूस हो रहा है कि बच्चे इस वक्त सामने नहीं है।
जी, स्कूल जाने का बिल्कुल, और स्कूल जाने के लिए अब हम सब स्कूल को मिस कर रहे हैं, चाहे टीचर्स हों, चाहे स्टाफ हो, चाहे बच्चे हों, हम अब स्कूल को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं।
स्कूल को सभी लोग मिस कर रहे हैं, या ये वाकई कई जगह से हमको ऐसी सूचनाएं भी हैं, खबरें भी हैं, बच्चे अपने दोस्तों को भी याद इस वक्त कर रहे हैं। एक मैं आखिरी सवाल और आपसे इस वक्त जानना चाहूँगा कि कोरोना महामारी के दौर से जब हम निकलेंगे तो क्या डिजिटल क्लासेस का ये दौर जो इस वक्त चल रहा है ये आगे भी जारी रहेगा?
बिल्कुल जी, बिल्कुल। जी। जी।
और एक सवाल और मेरा है कि आ, जो सरकार ने प्रमोट करने आ, की घोषणा की है कि जो दसवीं और बारहवीं के बच्चे हैं उनको छोड़कर तमाम क्लासेस के बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए, तो क्या आप इस निर्णय को आप कैसा लेते हैं, क्या मानती हैं इसके ऊपर?
आ, हाँ। हाँ जी। देखिए, आपके पहले क्वेश्चन का जवाब तो ये होगा कि डिजिटल क्लासेस why not, एक प्लेटफॉर्म है, हम बहुत कुछ सीख चुके हैं, हमारी काफ़ी सारी ट्रेनिंग्स हुई हैं डिजिटल क्लासेस को लेकर। क्लास लेने से पहले हमारी काफ़ी लंबी चौड़ी ट्रेनिंग हुई थी। तो अगर हमें एक प्लेटफॉर्म मिला है, हम एक नई चीज़ सीखे हैं, तो why not make use of it in future also.
हम्म।
हम इसको फ्यूचर में भी यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
और जो आपने दूसरी चीज़ मुझसे पूछी कि अ, क्या था क्वेश्चन, प्लीज़ एक बार वापस बोलिएगा।
हम्म। जो आ, सरकार ने आदेश दिया कि दसवीं और बारहवीं के बच्चों को छोड़कर बाकी के क्लासेस के बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए बिना रिजल्ट के, आपके स्कूल में क्या है, रिजल्ट डिक्लेयर हो गया या प्रमोट कर दिया गया है?
अ, जी, अ, हमारे देखिए, फ़ैसला तो जान है तो जहान है, जान से ऊपर कुछ भी नहीं होता है और बच्चे सेफ रहेंगे, बच्चे सुरक्षित रहेंगे तो पढ़ाई तो चलती रहेगी।
और इस फैसले को आप कैसे लेती हैं? हाँ। हाँ।
और देखिए, पढ़ाई में एग्ज़ाम्स तो एक फॉर्मल असेसमेंट का तरीका होता है, अदरवाइज़ सीखने की प्रक्रिया तो पूरे साल चलती रहती है।
हाँ।
It is not only the exams, जो बच्चा सीखेगा वो पूरे साल सीखता है।
हम्म हम्म।
So the learning is an ongoing process.
हम्म। हम्म हम्म।
हाँ जी, और हमारे स्कूल में भी एग्जामिनेशंस ख़त्म हो गए थे, एक एग्ज़ाम सीनियर बच्चों का रह गया था, तो उस एग्ज़ाम को हमने छोड़कर और सभी बच्चों को प्रमोट कर दिया है।
ठीक है। हम्म। हम्म हम्म।
बिल्कुल हम सरकार के जो भी निर्देश हैं उनको फॉलो कर रहे हैं।
चलिए ठीक है, mttv india से जुड़ने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। इस तरीके से हम लगातार देख रहे हैं कि जगह जगह की जो स्कूल से हम इस वक्त बात कर रहे हैं, वहाँ की जो फैकल्टीज़ हैं वो लगातार डिजिटल क्लासेस दे रही हैं। बच्चों का जो समय इस वक्त वेस्ट कहीं ना हो जाए उसको ध्यान में रखकर डिजिटल क्लासेस शुरू कर दी है। राज्य सरकार ने भी साफ तौर पर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं सरकारी स्कूलों के बच्चों के लिए भी और निजी स्कूल के बच्चों के लिए भी कि उनको ई लर्निंग प्लेटफॉर्म से जोड़ा जाए। खैर, आप अपने घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, बच्चों का और बुजुर्गों का खास तौर पर ध्यान रखिए। कोशिश कीजिए हर एक घंटे में अपने हाथ धोते रहिए। अभी के लिए केवल इतना ही।